हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पंडित जी पर। मेरा नाम है Hari Prakash Tripathi और इस नए वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं जून महीने के इंपॉर्टेंट डेज, जो भी महत्वपूर्ण दिवस आते हैं जून महीने में, वो सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं एक एक करके। उसके बहुत सारे फैक्ट जिससे हम आप उसको आसानी से याद रख सकते हो कि जो कि आने वाले जो भी एग्ज़ाम होंगे उसमें आपको ये बहुत मदद करने वाले हैं। इसके साथ ही अभी अप्रॉक्स दस दिन के अंदर आपकी बहुत सारी क्लासेस रेगुलर बेसिस पे चालू होने वाली हैं, जिस पे आपको रीजनिंग और मैथ्स के कुछ वीडियोस आएंगे। इसके साथ ही करंट अफेयर्स की बात बहुत डिमांड आई थी, तो करंट अफेयर्स के लिए ऐसा है कि करंट अफेयर्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे तो वहाँ पे देखेंगे व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक हुई है, सिर्फ लड़कों के लिए है वो, तो आप वहाँ पे जाके ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पर डेली बेसिस पे करंट अफेयर्स आपको प्रोवाइड किया जाता है, भी डिटेल एनालिसिस के साथ डिटेल में रहती हैं सारी चीज़ें, तो आप वहाँ से पढ़ सकते हैं। और रही बात एग्जाम के लिए जो करंट अफेयर्स मंथ वाइज है, तो वो भी मैं यहाँ से कुछ ही दिनों में जून से स्टार्ट करने वाला हूँ, क्योंकि उसके पहले का करंट अफेयर्स ज़्यादातर नहीं पूछा जाएगा। अगर मैं बैंक की बात करूँ, जैसे अभी बैंक की वैकेंसी आई हुई है आरआरबी की, है ना, तो इसमें जून के पहले का पूछा नहीं जाएगा, क्योंकि अप्रॉक्स सितंबर अक्टूबर में एग्जाम लाइनअप है आपके। तो ये जो इसमें जो करंट अफेयर्स पूछा जाएगा चार से पाँच महीने का, जो कि जुलाई अगस्त सितंबर, जून जुलाई अगस्त सितंबर और अक्टूबर, है ना, इतना ही पूछा जाएगा। इसके पहले का पूछा जाना बिल्कुल नहीं है एक तरीके से। यहाँ पे करंट अफेयर्स में इतनी सारी चीज़ें हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, उसके कुछ छोटे छोटे वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे। दस दिन के अप्रॉक्स आपकी सारी क्लासेस चालू होने वाली हैं और बहुत नए तरीके से और बहुत अच्छे तरीके से क्लासेस वहाँ पर रेगुलर बेसिस पे चलेंगी, जैसे पहले पहले चला करती थी। तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप करंट अफेयर्स के लिए अगर डेली बेसिस पे आप न्यूज़ देखना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन हो सकते हैं लड़कों के लिए, और जो आपको स्क्रीन पे अभी नंबर दिख रहा है व्हाट्सअप का, इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। ये सिर्फ लड़कियों के लिए है, लड़कों के लिए, दोनों के लिए। तो लड़कियों के लिए आप इस नंबर पर मैसेज कर दीजिए आप अपने नाम के साथ, तो हम वहाँ पर गर्ल्स के जो अलग ग्रुप है वो वहाँ पे हम आपको ऐड करते हैं, क्योंकि गर्ल्स की जो लिंक है ग्रुप की वो हम यहाँ पर एक्टिव नहीं कर सकते, है ना, उसका मिसयूज हो जाएगा। और बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है गर्ल्स को, लड़कियों को, क्योंकि इसमें बहुत पूरी तरीके से सेफ है और पूरी तरीके से ध्यान दिया जाता है कि किसी प्रकार की कोई आपत्तिजनक या कुछ ऐसा ना हो, उनके साथ कोई भी भेदभाव ना किया जा सके, कोई परेशान ना कर सके, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके अलावा टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं और सोशल मीडिया अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टा पर फॉलो करना चाहते हैं उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप वहाँ पर देख सकते हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं जून महीने के जो भी महत्वपूर्ण दिन हैं वो हम यहाँ पर एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं। तो जो सबसे पहले एक जून को दिवस मनाया जाता है वो मनाया जाता है यहाँ पर विश्व दूध दिवस, है ना। तो विश्व वर्ल्ड मिल्क डे मनाया जाता है एक जून को। तो आपको याद रखना है कि एक जून को मिल्क डे मनाया जाता है वर्ल्ड लेवल पे, विश्व दूध दिवस, है ना। अब ये क्यों मनाया जाता है? ये मनाया जाता है कि डेयरी क्षेत्र में स्थिरता हो, जो डेयरी होता है जहाँ से दूध का उत्पादन होता है डेयरी, तो उसमें स्थिरता हो और दूध से कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी पे भी इफेक्ट पड़ता है, क्योंकि दूध का सेवन तो हर व्यक्ति करता है, चाहे हम चाय पिएँ या कॉफ़ी पिए या दूध पिए, उसका सेवन तो बहुत ज़्यादा होता है और कई बहुत सारी चीज़ें उससे बनाई भी जाती है, तो कहीं ना कहीं इकोनॉमिक भी इसका इफेक्ट पड़ता है। तो आर्थिक विकास हो सके और आजीविका और पोषण के क्षेत्र में इसका एक महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि जब बच्चे होते हैं तो उनको दूध पिलाया जाता है तो उसका एक तरीके से पोषण में भी इसका एक बहुत बड़ा योगदान होता है। तो इसी के लिए ये विश्व दूध दिवस मनाया जाता है एक जून को, ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब अगर बुआ बात करें हम दूसरी यहाँ पर, तो दो जून अंतर्राष्ट्रीय sex workers day, international sex workers day, ये मनाया जाता है दो जून को। अब ये क्यों मनाया जाता है? एक्चुअली हुआ क्या था कि उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ पचहत्तर में फ्रांस के एक शहर में कुछ हंड्रेड सेक्स वर्कर्स ने एक आंदोलन किया था कि उनकी आजीविका पर कुछ लोग आवाज़ उठाते हैं, उनको परेशान करते हैं, तो इसलिए उनको उनके साथ कोई भेदभाव ना किया जा सके, इसलिए मेनली ये डे मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय सेक्स वर्कर्स डे। जो भी सेक्स वर्कर्स होते हैं तो उनके लिए एक अलग से डे मनाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब बात करते हैं दूसरा, तो इसके बाद है दो जून को एक और दिवस मनाया जाता है, वो है तेलंगाना गठन दिवस। तेलंगाना का फॉर्मेशन कब हुआ था? दो जून 2014 को। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि तेलंगाना का जो फॉर्मेशन, ये अलग राज्य बना था दो जून 2014 को, ठीक है। प्रधानमंत्री मोदी जी जब मोदी हो गए थे उसके बाद ही इसका गठन किया गया था दो जून को। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। अब अगर हम तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना की राजधानी क्या है? हैदराबाद। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं ना वो हैं तमिलसाई सुंदरराजन और के चंद्रशेखर राव वहाँ के मुख्यमंत्री हैं। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। और अगर बात करें तेलंगाना की ना, तो ये एक छोटा सा राज्य है, पर इसका जो अलग करने की बात है ना वो 1950 से लगभग चली आ रही थी। 1950 से कई लोग हैं ऐसे नेता या वहाँ के लोग ऐसे आवाज़ उठा रहे थे कि इसको एक अलग राज्य बनाया जाए, पर फाइनली ये पूरा कब हुआ? दो जून 2014 को। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि एक जून को विश्व दूध दिवस मनाया जाता है, दो जून को दो दिवस मनाए जाते हैं। पहला है अंतर्राष्ट्रीय सेक्स वर्कर्स डे और दूसरा है तेलंगाना गठन दिवस। इसके बाद है तीन जून। अब ये तीन जून को क्या मनाया जाता है? विश्व साइकिल दिवस, वर्ल्ड बाइसिकल डे, ये मनाया जाता है तीन तीन जून को। अब ये क्यों मनाया जाता है? The United Nation General Assembly declare third June as International World Bicycle Day to recognise the uniqueness, longevity and versatility of the bicycle. मतलब इसकी ये जो यूनिक है, है ना, यूनिकनेस है उसकी बाइसाइकिल की, उसके लिए इसकी क्षमता बहुत दिनों तक होती है और बहुत सारी चीज़ें हैं साइकिल जो कि हमारे एक तरीके से अगर हम बात करें तो हमारे शरीर पे भी इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है। ये बहुत सम, समय तक रहती है, ख़राब नहीं होती। इस पर अगर ख़राब होती तो इस पर खर्चा बहुत कम आता है, है ना। और एनवायरनमेंट के लिए भी फ्रेंडली है। अगर हम देखें तो एक एनवायरनमेंट के लिए इससे कोई नुकसान नहीं है, ना तो कोई धुआँ आता है, ना इस कोई ईंधन की खपत होती है। आप आसानी से कहीं आ जा सकते हैं। बहुत सारे देश ऐसे हैं जहाँ भी आज भी बहुत सारे बड़े-बड़े जो सेलिब्रिटीज़ हैं या राष्ट्रपति है या प्रधानमंत्री हैं तो वो साइकिल का यूज़ करते हैं। तो उससे होता क्या है कि एक तो एनवायरनमेंट में ऐसे इसका ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, लंबे समय तक ये चलती है, इससे ज़्यादा कोई नुकसान भी नहीं होता, और इसको आप चलाओगे तो एक तरीके से आपके बॉडी की भी एक्सरसाइज होती है, तो वहाँ भी ये आपको फ़ायदा करता है। तो कहीं ना कहीं इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं, तो इसीलिए तीन जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया जाता है। उसके बाद है चार जून। चार जून को मनाया जाता है international day of innocent children victim of aggression, मासूम बच्चों की पीड़ा का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये मनाया जाता है चार जून को। अब ये क्यों मनाया जाता है कि जो मासूम बच्चे, छोटे बच्चे होते हैं ना, उनको जो फिजिकल एब्यूज, फिजिकल मार मारपीट की जाती है, है ना, उनको कोई मारता है या उनको गाली देता है, उनको मेंटल हरासमेंट करता है, इमोशनली हरास करता है, तो इसके लिए ये सारी चीज़ें अवेयरनेस फैलाने के लिए कि उनके साथ ऐसा व्यवहार ना किया जाए, इसलिए चार जून को मनाया जाता है international day of innocent children victim of aggression. ठीक है, तो ये चीज़ आपको याद रखना है। और अगर बात की जाए किसके द्वारा ये चालू किया गया था, तो ये चालू किया गया था यूनाइटेड नेशन, संयुक्त राष्ट्र द्वारा ये चालू किया गया था। अब बात आती है अगले, तो पाँच जून, पाँच जून को मनाया जाता है दोस्तों विश्व पर्यावरण दिवस, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पाँच जून को मनाया जाता है, है ना। अब अगर बात करें दो हज़ार बीस में कब मनाया गया, दो हज़ार बीस में जो विश्व पर्यावरण दिवस अभी पाँच जून को मनाया गया, जस्ट एक महीने पहले, इसको कोलंबिया ने होस्ट किया था। कोलंबिया एक देश है, छोटा सा देश है, इसने होस्ट किया था और इसको जो थीम रखी गई थी ना वो थी बायोडाइवर्सिटी, मतलब जैव विविधता, है ना, इसलिए मनाया गया था विश्व पर्यावरण दिवस। और अगर बात करें कोलंबिया की, तो कोलंबिया की अभी राजधानी क्या है, कोलंबिया की राजधानी है बोगोटा, और यहाँ की जो करेंसी है, मुद्रा जो यहाँ पे चलती है वो है पेसो। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। अब यहाँ से ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट क्यों हो जाती हैं, क्योंकि अब कोलंबिया का वैसा तो इतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता एग्जाम में, पर अब जो करेंसी कैपिटल आपके एग्जाम में पूछी जाती है, चाहे वो व्यापम हो या एसएससी हो या राजस्थान का कोई एग्जाम हो या आपके बैंक का एग्जाम हो, कोई भी, या रेलवे का एग्जाम हो, कोई भी हो, तो अब करेंसी और कैपिटल उसी देश के पीछे पूछी जाती है जो पिछले कुछ लास्ट कुछ महीनों में वो किसी न किसी माध्यम से उसका नाम आया हो बाहर, किसी न किसी न्यूज़ में। तो यहाँ पे कोलंबिया का नाम आ गया क्योंकि इसने वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे को होस्ट किया था और इसकी थीम क्या थी, बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो कोलंबिया की राजधानी हो गई बोगोटा, इसकी कैप मुद्रा हो गई पेसो, और जो इसके प्रेसिडेंट है ना उनका नाम है इवान डुक मर्केज, है ना, इवान डुक मर्केज, ये आप लिख सकते हो ये सारी चीजें। इसके बाद है सात जून। सात जून को मनाया जाता है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे, विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस, ये मनाया जाता है सात जून को। तो आपको ये याद रखना है क्यों मनाया जाता है। एक तरीके से खाद्य पदार्थों में जो आजकल एक तरीके से फूड पॉइजनिंग की जा रही है, उसमें मिलावट की जा रही है, इसको रोकने के लिए कि उसकी मिलावट ना हो। जो सामान है, जैसे आप दीपावली या रक्षाबंधन पे आप देखते होंगे न्यूज़ पे कई जगह न्यूज़ आती है कि मिठाई बन रही थी उसमें गलत चीज़ों का इस्तेमाल किया गया, तो उससे क्या है कि एक तरीके से आप बीमार पड़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एनवायरनमेंट के लिए भी नुकसानदायक है। तो ये सारी चीज़ें ना हो सकें, इस चीज़ को रोकने के लिए वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाया जाता है सात जून को, ये आपको याद रखना है।
इसके बाद 8 जून को एक डे मनाया जाता है विश्व मस्तिष्क ट्यूमर दिवस, वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे। अब ये क्यों मनाया जाता है, इसका जो उद्देश्य है मेन, ये एक तरीके से है कि ट्यूमर के लिए अवेयरनेस फैलाना लोगों में कि ट्यूमर एक ऐसी बीमारी नहीं है जिससे आप बहुत ज़्यादा घबरा जाएं कि आप एकदम मर ही जाएंगे, है ना। इसका भी इलाज है, पैसा ज़रूर खर्च होता है, पैसा ज़्यादा लगता है नो डाउट, पर इसका ऐसा नहीं है कि इलाज नहीं है। तो इसके लिए लोगों में अवेयरनेस फैलाना कि आप इसको क्या कुछ ऐसी सावधानियां रखिए जिससे आपको ये बीमारी ना हो, और अगर हो गई है तो आप ज़्यादा परेशान ना हो, ज़्यादा घबराएं नहीं। जिसको अवेयरनेस फैलाने के लिए 8 जून को वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे मनाया जाता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद विश्व महासागरीय दिवस भी 8 जून को मनाया जाता है। तो 8 जून को दो दिवस मनाए जाते हैं, पहला है वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे, दूसरा है वर्ल्ड ओशियन डे, विश्व महासागरीय दिवस। अब महासागरीय दिवस क्या है, एक तरीके से महासागरीय ये जो ओशियन होते हैं, महासागर होते हैं, समुद्र होते हैं, इस पे एक डे मनाया जाता है क्योंकि इसमें जो प्लास्टिक का यूज़ होता है एक तरीके से, जैसे हम बात करें अगर समुद्र के किनारे जो बीच होते हैं, हम देखते हैं जैसे गोवा की बात करें या मुंबई की बात करें, मरीन ड्राइव या गोवा की बीच की बात करें, तो वहाँ पे लोग जाते हैं, प्लास्टिक फेंक देते हैं, वो एक तरीके से उसी में चला जाता है, तो उसका नुकसान होता है। वहाँ पे जो जीव जंतु उसमें मछलियाँ रहती हैं वो खाते हैं या उनको नुकसानदायक होता है, बहुत सारी चीज़ें इससे बीमारी भी फैलती है। तो ये सारी चीज़ें ना हो, प्लास्टिक यूज़ ना हो, उसके लिए वर्ल्ड ओशियन डे मनाया जाता है 8 जून को, ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद है 12 जून। 12 जून को मनाया जाता है world day against child labour, है ना, बाल श्रम के खिलाफ विश्व दिवस। तो ये 12 जून को मनाया जाता है, तो आपको ये भी याद रखना है। और इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन इसके द्वारा मनाया जाता है, तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि world day against child labour मतलब बाल श्रम जो छोटे बच्चे काम करते हैं ना, जैसे होटल पे या ढाबे पे या छोटी छोटी गुमटियों पे जो काम करते हैं, तो इनके खिलाफ ये सारे काम ना करें, है ना। वो उस एज में जाके पढ़ें, फ्री शिक्षा भी अब अवेलेबल है, सरकारी स्कूलों में फ्री में पढ़ाई होती है, तो आप वो जाके पढ़ें जहाँ कि वो जाके काम करें। तो इसको रोकने के लिए एक डे मनाया जाता है और ये मनाया जाता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। अब इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो इसका हेड ऑफिस कहाँ है? इसका हेड ऑफिस है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और इसका फॉर्मेशन हुआ था 29 अक्टूबर 1919, 1990 में, 1919 में 29 अक्टूबर को इसका फॉर्मेशन गठन हुआ था। अब आपको कमेंट सेक्शन में जाके ये बताना है कि इसके अभी हेड कौन है। ये चीज़ें आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, आपको जाके सर्च करना है, नहीं पता तो सर्च करिए और वहाँ पे जाके कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेड अभी कौन है करंट में। आगे चलते हैं तो इसमें आएगा 14 जून। अब 14 जून को क्या मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, विश्व रक्तदाता दिवस। विश्व रक्तदाता दिवस मनाया जाता है 14 जून को। ये क्यों मनाया जाता है? इसका उद्देश्य है कि ब्लड को जो डोनेट करते हैं उसके लिए अवेयरनेस फैलाना, अवेयर, अवेयर करना लोगों को कि ब्लड डोनेट करना एक बहुत अच्छी चीज़ है। क्योंकि इससे होता क्या है कि अगर मान लीजिए कोई व्यक्ति बीमार है और उसको कोई भी ब्लड की नीड है। अगर मान लीजिए लोगों ने ब्लड डोनेट किया है तो वो ब्लड बैंक में अवेलेबल होगा, तो अगर किसी को ज़रूरत पड़ेगी तो डायरेक्ट जाके ब्लड ब्लड बैंक से वो लेके उसको दे सकते हैं, तो उसकी जान बच सकती है। पर अगर मान लो ब्लड डोनेट नहीं करेंगे लोग तो क्या होगा, जब तक पता करोगे आप कि किसका ब्लड आपको चाहिए, कहाँ पे मिलेगा, उसकी जाँच करो, फिर लो, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उससे क्या तब तक उसकी जान को खतरा हो सकता है। तो एक तरीके से अवेयर करना कि ब्लड डोनेट करना एक बहुत अच्छी चीज़ है और करना चाहिए, साल में एक बार दो बार तो करना ही चाहिए, है ना। ये पर्सनली है, मैंने भी किया है, तो आपको ये चीज़ करना चाहिए कि वर्ल्ड ब्लड डोनर डे ये आपको करना चाहिए। तो क्या मनाया जाता है, चौदह जून को। इसके बाद है पंद्रह जून विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस, world elder abuse awareness day. अब ये क्यों मनाया जाता है, इसका जो मेन उद्देश्य है ना दोस्तों, वो ये है कि जो बुजुर्ग होते हैं, हमारे माता पिता जब बुजुर्ग हो जाते हैं तो बहुत से लोग ऐसे आज के देश में इतने गंदे लोग हैं कि वो उनको वृद्धाश्रम में छोड़ जाते हैं या कहीं रास्ते में छोड़ के चले जाएंगे, है ना। बहुत सारे ऐसे वीडियोस वायरल होते रहते हैं जिसमें आप देखते हैं कि वो रोड पे छोड़ के चले गए, उनको मारते हैं, पीटते हैं, उनके साथ बहुत एब्यूसिव व्यवहार होता है, चाहे वो इमोशनल उनको हरेस करें या मेंटल लेवल पे करें या उनको फिजिकल लेवल पे करें, तो ये सारी चीज़ें ना हो, इसके लिए अवेयरनेस अवेयर करने के लिए पंद्रह जून को world elder abuse awareness day मनाया जाता है। अब बात आती है कि यहाँ पे बहुत important day world fathers day कब मनाया जाता है, ये इस बार हुआ था इक्कीस जून को। तो आप ये चीज़ मत याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि ये हर बार चेंज होता है, है ना। तो यहाँ पर क्या है, जून का जो तीसरा रविवार है उस दिन कौन सा डे मनाया जाता है, वर्ल्ड फादर्स डे। तो आपको ये नहीं याद रखना, दो हज़ार बीस में तो इक्कीस जून का मनाया गया, तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि दो हज़ार इक्कीस में कब मनाया जाता है तो आप इक्कीस जून लगा दो, आपको वहाँ पे पता करना पड़ेगा, कैलेंडर के थ्रू रीजनिंग का वहाँ पे कॉन्सेप्ट लगेगा, आप देख सकते हैं। तो उसमें कैसा, पहली बात तो ऐसा पूछेगा नहीं, वो इसी साल का पूछेगा कि इस साल कब मनाया गया या कब मनाया जाता है। तो जून का तीसरा रविवार मनाया जाता है, दो हज़ार बीस में मनाया गया था इक्कीस जून को। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद है अठारह जून। अठारह जून को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय picnic day, international picnic day मनाया जाता है। ये क्यों मनाया जाता है कि आप नेचर को एंजॉय करें, जो भी प्राकृतिक है ना उसका आप एंजॉय करें, आप भागती दौड़ती ज़िंदगी में इधर उधर परेशान ना हो, आप उसको एंजॉय करें, आप घूमने फिरने भी जाएं, क्योंकि आप कोई भी काम करते हैं तो आप ठीक है आप फिजिकली एक्टिव होंगे पर मेंटली एक्टिव होना भी बहुत ज़रूरी है। तो आप बाहर जाएं, घूमें फिरें, उससे क्या है कि बहुत रिलैक्स मिलता है। इसलिए एक तरीके से अठारह जून को world picnic, international picnic day मनाया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद है उन्नीस जून वर्ल्ड सोनिटरिंग डे, विश्व सौंदर्य दिवस उन्नीस उन्नीस जून को मनाया गया। तो अब इसको क्यों मनाया जाता है कि आप भागती दौड़ती ज़िंदगी में आप परेशान रहते हैं और आप अच्छी चीज़ों को देख ही नहीं पाते, अपनी सुंदरता या किसी की सुंदरता को आप देख ही नहीं पाते, तो उसको देखें, उसको रिकग्नाइज करें, उसको प्रोत्साहित करें, उसको देख के आप खुश होइए, हैप्पी रहिए अपनी लाइफ में। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसलिए विश्व सौंदर्य दिवस कब मनाया जाता है, उन्नीस जून को। ये पहली बार आपने सुना होगा और ये किसी एग्जाम में आ सकता है।
इसके बाद है 20 जून विश्व शरणार्थी दिवस, वर्ल्ड रिफ्यूजी डे। अब ये क्यों मनाया जाता है? शरणार्थी का मतलब आप सभी लगभग समझते होंगे कि जो भी बहुत सारे ऐसे होते हैं जो किस देश से निकाल दिए जाते हैं, इधर उधर भटकते रहते हैं, आज ये इस देश में है, कल वहाँ पे हैं, और इस पर बहुत सारा मुद्दा भी उठा था संसद में रिफ्यूजीज के लिए, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप जानते हो, तो ज़्यादा डिटेल में नहीं देखेंगे। तो ये इसका वर्ल्ड रिफ्यूजी डे कब मनाया जाता है? बीस जून को। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। उसके बाद है इक्कीस जून वर्ल्ड म्यूजिक डे, विश्व संगीत दिवस। संगीत को बढ़ावा देने के लिए, विश्व स्तर पर संगीत को प्रोत्साहित करने के लिए 21 जून को वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया जाता है। और इसका सबसे बड़ा अवार्ड कौन सा होता है म्यूजिक का? कौन सा होता है? ग्रैमी अवार्ड, है ना। जैसे मूवी में अगर हम बात करें ऑस्कर की, तो वैसे म्यूजिक में कौन सा सबसे बड़ा अवार्ड होता है? ग्रैमी अवार्ड। तो ग्रैमी अवार्ड किससे संबंधित है? म्यूजिक से। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। तो इक्कीस जून को विश्व वर्ल्ड संगीत डे, वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। इसके बाद है 21 जून। 21 जून को एक और डे मनाया जाता है, यहाँ पर तीन डे मनाए जाते हैं। दूसरा जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, इंटरनेशनल योगा डे, और किसके द्वारा चालू किया गया था? भारत द्वारा। इसकी सबसे पहली पहल जो है भारत ने की थी, आप सबको पता है। तो इक्कीस जून को इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और ये जो भारत में मनाया जाता है ना, ये मनाया जाता है आयुष मंत्रालय द्वारा। अब यहाँ पर आयुष मंत्रालय क्या है? तो आयुष मंत्रालय का जो गठन हुआ था ये कब बनाया गया अलग से? नौ नवंबर 2014। 9 नवंबर 2014 को मोदी जी के आने के बाद आयुष मंत्रालय का गठन किया गया और जिसके हेड हैं वो है श्रीपद नाइक, श्रीपद नायक नाइक। तो ये आप नाम नोट डाउन कर सकते हैं, तो आपको याद रहेगा कि इसके हेड कौन है, श्रीपद नाइक। और अगर इसकी हेडक्वार्टर की बात करें, इसका मुख्यालय कहाँ है, वो है न्यू दिल्ली में, ठीक है। इसके बाद है समर सोलिस्टिक डे, ग्रीष्मकालीन संक्रांति। तो ये क्यों मनाया जाता है? आपको पता होगा इक्कीस जून पूरे एक साल का सबसे बड़ा दिन होता है, उसी के इसी के बोलते हैं समर सोलिस्टिक डे। ये ग्रीष्मकालीन संक्रांति मनाई जाती है इक्कीस जून को, क्योंकि साल भर का सबसे बड़ा दिन होता है ये। उसके बाद आता है तेईस जून अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस, इंटरनेशनल ओलंपिक डे तेईस जून को मनाया जाता है। अब ये क्यों मनाया जाता है? इसमें एक तरीके से खेलों को प्रोत्साहित करना है ना, गेम का, खेल का हमारी ज़िंदगी पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये सारी चीज़ आपको बताना, उसके लिए लोगों को अवेयर करना कि खेल का हमारे जीवन में बहुत अच्छा प्रभाव, बहुत अच्छा प्रभाव पड़ता है, आपको खेल खेलना चाहिए, कोई भी खेल खेले आप, इंडोर या आउटडोर, अब मोबाइल वाला गेम नहीं है ना, इंडोर में भी बहुत सारे ऐसे गेम है, कैरम है, चेस है, जो आपके मेंटल के लिए या फिजिकली थोड़ा एक्टिव है। ऐसा नहीं कि मोबाइल में आप पबजी खेल रहे हैं तो पबजी का नहीं, पबजी के लिए बढ़ावा देने के लिए नहीं है ये, है ना। इंडोर या आउटडोर में आप कुछ भी बैडमिंटन, क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल कुछ भी खेल सकते हैं। तो एक तरीके से खेल को बढ़ावा देने के लिए, और इस दिन ऐसा होता है कि पूरी दुनिया एक्टिव होती है, बहुत सारे ओलंपिक गेम होते हैं, इंडिया भी इसमें रिप्रेजेंट करता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें। इसके बाद है तेईस जून को एक और दिवस मनाया जाता है, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस, United Nation Public Service Day. अब ये क्यों मनाया जाता है? लोगों को सार्वजनिक सार्वजनिक क्षेत्र होते हैं, जो पब्लिक सेक्टर क्षेत्र होते हैं, जैसे यूपीएससी का एग्जाम होता है, आप लोगों को सुना होगा, कलेक्टर हो गए, डिप्टी कलेक्टर हो गए, एसडीएम हो गए, है ना। तो ये जो काम करते हैं ना, ये इस तरीके से ऐसे ही लोगों को रिकॉग्नाइज करने के लिए, उनका प्रोत्साहन करने के लिए और, और लोग आ सकें इसमें अपनी सेवा देने के लिए, उसी के लिए संयुक्त यूनाइटेड नेशन द्वारा एक डे मनाया जाता है, पब्लिक सर्विस डे। ये तेईस जून को मनाया जाता है। तो आपको याद रखना है कि पब्लिक सर्विस डे कब मनाया जाता है, तेईस जून को, किसके द्वारा? यूनाइटेड नेशन द्वारा। इसके बाद है last but not the least 26 June international day against drug abuse and illicit trafficking, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये मनाया जाता है 26 जून को। अब ये क्यों मनाया जाता है? लोगों को ड्रग्स के हानिकारक प्रभाव जो पड़ते हैं ड्रग्स का, उसकी रोकथाम के लिए, है ना, उसको जागरूक करने के लिए कि नशीली दवाओं का उपयोग ना करें। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नशा करते हैं, तो वो एक तरीके से कह सकते हैं बहुत सारी गोलियाँ टैबलेट्स खाते हैं या अल्कोहल का यूज़ करते हैं, सिगरेट पीते हैं या ड्रग्स लेते हैं, तो इसको, इसका उपयोग ना करें। और इसकी जो अवैध तस्करी होती है, है ना, अवैध तस्करी एक तरीके से कह सकते हैं इलीगल तरीके से, है ना, पर लीगल भी है, जैसे यहाँ पर है इंडिया में अपने दारू का कितना महत्व आप लोगों ने सब अभी लॉकडाउन में देखा कि कुछ भी नहीं खुला था पर दारू की दुकानें खुल गई थी, है ना, तो इसका इकोनॉमिक के भी कितना इफेक्ट पड़ता है, तो ये अच्छी चीज़ है। पर कई जगह होता क्या है कि इसका इलीगल तरीके से उपयोग होता है, जैसे कई दो दुकानें होती है तो वहाँ पे कुछ लोग क्या इसको इलीगल तरीके से बेचते हैं या बहुत से तस्करी करते हुए पकड़ाए गए, मतलब वो कहीं से चोरी का माल ला के बेचते हैं ज़बरदस्ती। तो इसके लिए एक रोकथाम के लिए एक डे मनाया जाता है छब्बीस जून को, नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस, ये मनाया जाता है छब्बीस जनवरी को। एक और डे मनाया जाता है, यहाँ पर नोट डाउन नहीं है तो वो आपको याद रखना है कि छब्बीस जून को एक और दिवस मनाया जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट, अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस, इंटरनेशनल विडो डे, ये मनाया जाता है छब्बीस जून को। क्यों मनाया जाता है? क्योंकि विधवाएं हैं तो वो जो जब कोई भी औरत, कोई भी लेडीज़ जब वो विधवा हो जाती हैं तो उनको किस तरीके के समाज में परेशानियों को सामना करना पड़ता है, किस तरीके के लोगों के ताने सुनती हैं, लोग उनको परेशान करते हैं, हरास करते हैं मेंटली या फिजिकली, तो उसकी रोकथाम के लिए लोगों को अवेयर किया जा सके कि ऐसा कुछ ना करें उनके साथ, इसके लिए 26 जून को अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही वीडियो में। आप इसको वीडियो को देखिएगा, I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा, और वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों तक शेयर करिए, क्योंकि बहुत जल्द अप्रॉक्स दस दिन के अंदर आपकी बहुत सारी क्लासेस बहुत अच्छे तरीके से एकदम प्रोफेशनली आपकी क्लासेस रेगुलर बेसिस पे चलने वाली हैं। तो जितना ज़्यादा हो सके इसको शेयर करिएगा और कुछ टारगेट रखिएगा, कम से कम वन थाउजेंड वन के व्यूज़ तो होने ही चाहिए इसमें दो, दो चार दिन के अंदर, है ना। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। कोई भी चीज़ प्रॉब्लम है, कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन आपके लिए ओपन है, आप वहाँ पे बता सकते हैं। ग्रुप पे जरूर जुड़ जाइएगा, व्हाट्सअप पे, टेलीग्राम पे, जहाँ पे जो भी सोशल मीडिया है आप जुड़ जाइए, वहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा और अच्छे से रहिएगा। Thank you, have a nice day.